उत्ता प्रदेश में ब्रामणों और दलितों की हत्या करना अपराद नहीं लेकिन मौझूदा सरकार जातीवादी है या नहीं इसका सर्वे कराना अपराद है सवाल उठना लाजमी है कि अगर सरकार जातीवादी नहीं है तो उसे सर्वे से डर कैसा सर्वे का परिणाम आने से पहले क्यों घबरा गई सूबे की सर्कार अगर सूबे की सर्कार जाती वादी नहीं तो पूरे प्रदेश में सर्वे कराए सर्कार भाजपा बिधायकों ने भी मौझूदा सरकार को जातिवादी बताया है और टियारोपों की सच्चाई इस सर्वे से ही पता लग सकती है लेकिन सरकार लगाता सर्वे के रास्ते को रोकती नदर आ रही है जैन साथियों उत्तर प्रदेश में एक और FIR योगी सरकार ने मुझे पे करा दिये है उत्तर प्रदेश में ब्रामणों की हत्या करना अपराद नहीं है दलितों की हत्या करना अपराद नहीं है लेकिन योगी सरकार जातिवादी है या नहीं ये राय जानना अपराद है उत् दबाईए अगर मानते हैं कि जातिवादी नहीं है तो दो दबाईए और जनता की राज जानने से पहले सर्वे का रिजल्ट आने से पहले सरकार ने मेरे खिलाब एक और मुखदमा खर दिया अरे वही उत्तर प्रदेश में दलितों के ब्रह्मणों के पिछणों के सोसितों के साथ अत्याचार और अन्या हो रहा है ये केले मैं नहीं आपके खुद के विधायत राधा मोहंदास अग्रवाज जी ने आरोप लगा है कि योगी सरकार ठाकुरबादी सरकार है आपके खुद के विधायत देवमणी दुवेदी जी ने आरोप लगा है कि ब्रह्मणों के साथ अत्याचार और अन्याय हो रहा है उत्तर प्रदेश में और अगर जनता से इस बारे में राय वी जा रही है तो आप मुगदमे क्यों लिखा रहे हो आप डर क्यों र करता हूं कि जो भी पूच्ताच इस मामले में करनी हो जो भी जानकारी इस मामले में हासिल करनी हो मुझसे हासिल कीजिए मैं आपके एक-एक सवालों का जवाब दूगा और ये सर्वे पूरी तरह से सही और सच है ये सुनिया मैंने कौन सा अपराज किया है जातर समाज के लिए काम किया माया वदी ने केवल जातर समाज के लिए काम किया वैसे ही योगी जी केवल और केवल ठाकुर समाज के लिए काम कर रही है क्या आप इस बात से सहमत है अगर आप सहमत है तो एक दबाए अगर आप सहमत नहीं है तो दो दबाए अब आपने सु ही है यानि वो मानती है कि जातिवाद के आरोप का ये जो सरवे मैं करा रहा हूँ ये सरवे सच सही और जनता के वीत में स्विकार पाया जाएगा इसलिए आप आपने एक और मुकदमा किया होगी जी आपको और बहुत बधाई और धन्यवाद मुकद में आप कराते रहिए और मैं अपना काम करता रहूंगा जैहिन